देश की सबसे पराणी पार्टी कॉंग्रेस इंदनों बुरे दोर से गुजर रही है एक तरफ तो कॉंग्रेस को अधिकतर चुनावों में हार का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पार्टी के अंदर घमासान मचा हुआ है इसके चलते एक के बाद एक कॉंग्रेस के दिगज नेता पार्टी छोड़ रहे हैं हाली में मतप्रदेश के युवा नेता जोत्रायत्य सिंध्या ने भी कॉंग्रेस से बगावात करके कमलना सरकार को भी गिरा दिया था इसके बाद राजिस्थान में सरजन पालेट ने भगावती तेवर दिखाते हुए गैलत सरकार को खत्रे में पहुचा दिया है इससे पहले हर्याना कॉंग्रेस के अत्यक्ष रहे दिगज नेता अशोक तवर ने भी विदांसवा चुनाओ के बीच पार्टी को जटका देते हुए इस्तीफा दे दिया था जैनि कि कॉंग्रेस की मुसीवतें लगा अतार बढ़ती ही जा रही है इसी बीच राजिस्तान में सचिन पालेट और उनके खैमे पर कारवाई करने के बाद कॉंग्रेस ने महराष्ट में पार्टी के नेता संजा जहा को भी बाहर का रास्ता दिखा दिया इसके पहले संजा जहा को कॉंग्रेस ने प्रवक्ता पस से हटा दिया था इसके बाद तो संजा जहाने के तेवर और भी ज़्यादा तल्क हो चले हैं इसी बीच उन्होंने भविश्यवारी करते हुए कहा है कि अगर कॉंग्रेस ने अपना रास्ता नहीं बदला तो वो जल्द ही तबाह हो जाएगी टाइमस ओफ इंडिया में चपे एक लिख के मुताबिक संजा जहाने कहा है कि कॉंग्रेस में विप्रीद विचारों के लिए अशर शुरता है कॉंग्रेस बीजेए पर अवैद लोकतंत्र का लांचल लगाती है मगर अपने भीतर भी राजशाही संस्कृति को बढ़ावा देती है इसके साथ भी उन्होंने पांच ऐसे फैक्टर्स गिराए हैं जो कॉंग्रेस की बरवादी की तरफ इशारा करते हैं सज़ जहा के मताबिक कॉंग्रेस के महाविनाश का सबसे पहला फैक्टर है पार्टी का गिरता फूर्ट शेयर संज़ जाने बताये कि कॉंग्रेस का फरंपरकत रूप से 60 बोर्ट शेयर 45 प्रशद रहा है 1984 में इंद्रा गांदी के अत्या के फौरं बाद हुए चुनाओं में कॉंग्रेस को सबसे ज्यादा 48 दस्मलब एक प्रशद वोट मिले थे उसके बास से लगातर कॉंग्रेस का पूर्ट शेयर गिरता गया 1998 तक कॉंग्रेस का वोट शेयर 25.8 प्रशत पर आ चुका था यानि कि उसके करीब आधे समर्थक छिटक चुगे थे फिर 2009 के चुनाओं में कॉंग्रेस का वोट शेयर सुधरकर 28.5 प्रशत हो गया लेकिन फिर 2014 में पार्टी धड़ाम से गिरी उसके सिर्फ 19.52 प्रशत वोट मिले जाके मताबिक कॉंग्रेस की बरवादी का दूसरा फेक्टर है पार्टी के हाथ से फिसल थे राज्ये जाके मताबिक कॉंग्रेस बड़े राज्यों से लगबग गाय भी हो चुकी है उन्होंने उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्यमंगाल, तमिल्नाडू, गुजरात और ओ पाई थी मगर बीजेपी के हाथों गवा दी। बीजेपी के आगड़े देते हैं, जिसने इसी समयकाल में अपना वोट बेस 166 प्रशद पढ़ा लिया। में जोतर अति सिंद्या को भी। रजस्तान को जहा कॉंग्रेस के ताबूत में आखरी कील मानते हैं, और ने कहा है कि कॉंग्रेस की PSD थीसेस का कैटल होना चाहिए, दस आसान स्टेप्स में खुद की बरवादी कैसे सुनुशित करें। संजा ने कॉंग्रेस के माविनाश के पांच में फैक्टर का जिक्र करते हुए पार्टी के नेत्रत को जिम्मेदार ठहरा है। संजा के मताबिक पिछले 20 साल में कॉंग्रेस में केबल दो अध्यक्ष रहे, कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी के चुनाव 1997 के बाद से नहीं हुए है, मई 2019 के बाद से कॉंग्रेस के पास पर्मानेंट अध्यक्ष तक नहीं है। जाने का आए कि पार्टी के भीतर जवर्दस्त गुटबाजी चलती है, उनका मानना है कि पार्टी 2024 में बीजेपी को टक कर दे सकती है अगर वक्त ना गवाई। कॉंग्रेस को एक गैर गांधी अध्यक्ष बनाना चाहिए और पारदर्शी तरीके से गडवंदन के चुनाव खराना चाहिए। तो इस तरह से कॉंग्रेस से सस्पेंड चल रहा है संजज हाने पार्टी के माविनाश के पांच कारण गिनाए हैं जो ये साफ करते हैं कि एकर ऐसा ही रहा तो देश की सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस एक दिन देश मुक्त हो जाएगी। वैसे भी इंदनो गांधी परवार के नेता संबेदन शील मोदे पर जिस तरह की घटिया राधनीत कर रहे हैं वो भी कॉंग्रेस के पतन का सबसे बड़ा कारण बनता जा रहा है। लगातार कमर तोड़ रहे हैं। देश और दुनिया की तमाम खुरों को पानी के लिए देखते रहे विकी न्यूस नवस्कार।